Erythrose And Threose form, ठीक है, ये भी शायद आपके पेपर में होगा, ठीक है, सिलेबस में होगा। जहां कॉन्फ़िगरेशन ऑफ मॉलिक्यूल लिखा होगा ना, तो ये दोनों फॉर्म्स होंगे, ठीक है। लिखो erythrose And Threose Diastereomers, heading लगा लेंगे बच्चों, इरिथ्रोज, ठीक है, Erythro And Threo Diastereomers, ठीक है, Erythro And Threo Diastereomers, heading लगा लेंगे Erythro And Threo Diastereomer. Actually में दो कंपाउंड है, एक इरिथ्रोज और एक थ्रियोज, ठीक है। अब ये क्या है मैं बताता हूं। ये ऐसे कंपाउंड है जिसमें क्या है, दो कायरल सेंटर हैं बच्चों, हैं ये एल्डिहाइड, और इसमें कितने कायरल सेंटर हैं, दो कायरल सेंटर हैं इस तरीके से। और एक है हमारा बच्चों कुछ ये, ज्यादा डिफरेंस इनमें है नहीं, बस एक का क्या होता है, इरिथ्रो फॉर्म जो होती है उसके क्या होते हैं, दोनों OH जो है सेम साइड को ओरिएंटेड होते हैं, जैसे आपको यहां दिखाई पड़ रहा है, दिखाई पड़ रहा है ना, इरिथ्रोज है ये, क्या है बच्चों, इरिथ्रोज। इरिथ्रो में क्या है बताओ, दोनों डी, दोनों OH क्या है, दो ही वाले होते हैं, ठीक है, दो ही OH होते हैं और ज्यादा नहीं पढ़ते हैं इसमें हम। तो क्या होता है, इसे हम लोग बोलते हैं इरिथ्रो फॉर्म, क्या बोल देंगे इसको, इरिथ्रो। अच्छा कैसा इरिथ्रो है, डी एल, कहोगे सर ये तो डी है क्योंकि लास्ट वाला, अ, सेकंड जो कार्बन है ना, सेकंड लास्ट कार्बन, या कह सकते हो लास्ट कायरल कार्बन जो है, उसके आपको OH का ओरिएंटेशन देखना है। और आपको दिखाई पड़ रहा है कि सर ये तो कहाँ है, राइट हैंड साइड को ओरिएंटेड है, इसका मतलब क्या होगा, ये डी फॉर्म हो जाएगी, ठीक है। तो इसका नाम क्या होगा, डी, डी इरिथ्रोज, ठीक है, डी इरिथ्रो, यस। और दूसरे का नाम क्या हो जाएगा बताइए, डी थ्रियोज, ठीक है, इसका नाम क्या हो जाएगा, डी थ्रियोज, सॉरी डी नहीं है एल है, ये देखिए क्या है ये एल, तो ये हो जाएगा आपका एल थ्रियोज, ठीक है क्या। एक का नाम है डी थ्रियोज और एक का नाम है एल थ्रियोज, क्लियर है, ठीक है। ये लीजिए, एक है डी थ्रियोज और एक है एल थ्रियोज, क्लियर हो गया, ठीक है। तो अब इसको लिखना नहीं है, मैं आपको लिखवाता हूं पहले इसके दो चार लाइनें, then उसके बाद आप इसको नोट करेंगे, ठीक है। चलिए हेडिंग लगा लीजिए, Erythro And Threo Diastereomers, चलिए थोड़ा सा इसमें दो चार लाइनें लिख लीजिए प्लीज। लिखें erythro And Threo system, लिखें बच्चों erythro and threo system of nomenclature, erythro and threo system of nomenclature is used only in, is used only in aldotetrose, is used only in aldotetrose. मतलब टेट्रोज मतलब हो गया चार कार्बन का, ठीक है, और एल्डो मतलब एल्डिहाइड। देखिए इसमें क्या है, कंपाउंड में चार कार्बन है, देखो, यस, स्ट्रेट लाइन जो है ना, ठीक है, वो है, ठीक हो गया। लिखिए aldotetrose have, aldotetrose have two chiral centers, aldotetrose have two chiral centers and therefore four stereoisomers, four stereoisomers, ठीक है। फिर लिखिए two of the stereoisomers are, two of the stereoisomers are D sugars and two are L sugar. तो टू क्या होंगे इसके डी फॉर्म में होंगे और टू क्या होंगे इसमें एल फॉर्म्स में होंगे, ठीक हो गया। चलिए फिर लिखिए the pair of enantiomer, the pair of enantiomers with the similar groups, the pair of enantiomers with the similar groups on the same side of the carbon chain, on the same side of the carbon chain is called, is called erythrose enantiomer, is called erythro enantiomer. क्या होगा अगर आपके दोनों OH क्या होता है सेम साइड को हो जाए, ठीक है, it doesn't matter कि वो लेफ्ट में है राइट में है, कोई फर्क नहीं पड़ता बच्चों, ठीक है, वो क्या होने चाहिए बस सेम साइड में होने चाहिए। जब मैं इनेंशियोमर वर्ड यूज कर रहा हूं, आप जानते हो कि इनेंशियोमर्स क्या होते हैं, non superimposable mirror images होते हैं, तो इसकी एक मिरर इमेज बना देता हूं, लेकिन क्या होनी चाहिए, ये रही इसकी मिरर इमेज, एक ये रही इसकी मिरर इमेज, ये देखिए, ठीक है। अब ये क्या है, डी इरिथ्रोज, तो ये भी इरिथ्रोज ही है, यस ये भी इरिथ्रोज है, लेकिन कैसा है, एल इरिथ्रोज है बच्चों, क्या है, एल इरिथ्रोज। समझ में आया? बस आपको कैसे पता इरिथ्रोज है, कैसे पता चलेगा, अगर दोनों टेट्रोज होता है, चार कार्बन का एक एल्डिहाइड होता है, पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड है, ठीक है, डाईहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड कह सकते हो या तो सॉरी ट्राई, तो क्या होगा इसके दो OH जो है कायरल कार्बन के सेम साइड को ओरिएंटेड होंगे, तो आप इसे बोलोगे इरिथ्रोज, और अगर क्या होंगे डिफरेंट डिफरेंट साइड्स में ओरिएंटेड होंगे तो आप उसे बोलोगे क्या, थ्रीओज। ये कंपाउंड का नाम है एक्चुअली में, इन कंपाउंड्स के नाम ही ये हैं। बस ये है कि मैंने इसके दो फॉर्म इनेंशियोमर्स बना दिए हैं, एक डी इरिथ्रोज और एक एल इरिथ्रोज। क्लियर है?
ठीक है, चलिए फिर लिखें आगे, क्या लिखा था आपने, carbon chain is called the erythro enantiomer. फिर लिखिए the pair of enantiomers, the pair of enantiomers with similar groups, the pair of enantiomers with similar groups on opposite sides, similar groups on opposite side, ठीक है, अलग अलग साइड को ओरिएंटेड होने चाहिए, opposite side are called the threose enantiomer, are called the threo enantiomer, threo enantiomer. ठीक हो गया। चलिए, तो इरिथ्रीज और थ्रियोज से ही ये नाम अराइज हुए हैं, एक्चुअली में इनके नाम ही ये हैं। ठीक है, तो ये तो आपका क्या होगा, इरिथ्रोज की दो फॉर्म बना दी। अब आप एक काम कर सकते हो, आप थ्रियोज की भी दो फॉर्म बना सकते हो। मैंने क्या बताया, थ्रियोज में क्या है, बस दो ओ एच हैं, बट वो क्या है, डिफरेंट डिफरेंट साइड्स को ओरिएंटेड हैं। एक ये बना लीजिए और एक इसकी मिरर इमेज आप फिर से बना लीजिए। तो ये क्या है आपकी मिरर इमेज तो है लेकिन नॉन सुपर इम्पोजेबल है, ये लीजिए। ठीक है, इसका नाम क्या है, थ्रियोज। ये कैसी कैसे है, डी है एल है, वेरी गुड। ये क्या है बच्चों, ये एल है, क्योंकि आपको ओ एच का ओरिएंटेशन लेफ्ट को दिख रहा है, तो क्या है एल थ्रियोज। और ये वाला क्या है आपका डी थ्रियोज। ठीक है, देख लीजिए ध्यान से, एक है डी थ्रियोज और एक क्या है बच्चों आपका एल थ्रियोज। यस, क्लियर हो गया? I hope so कि आपको समझ में आ गया होगा दोनों टाइप का। ठीक है, कॉन्फ़िगरेशन ऑफ मॉलिक्यूल है ये। ठीक है, शुगर केमिस्ट्री में मतलब हमारे कार्बोहाइड्रेट्स में इसका हम बहुत बार यूज करेंगे, डी फॉर्म एल फॉर्म लिखते रहेंगे तो आपको समझ में आते रहेगा। क्लियर है? चलिए चलिए आगे बढ़ जाएं फिर अब।